दोस्तो एक्सिस बैंक का सैमसंग इंफाइनेट क्रेडिट काड एक ऐसा क्रेडिट काड है जिसको ज्यादा तर लोग सिर्फ उसके जॉइनिंग बेनिफिट के लिए अपलाई करते हैं और वो इसलिए क्योंकि इस क्रेडिट काड को जब आप पाते हैं तो पहले 30 दिनों में अगर कोई भी तीन ट्रांजेक्शन करते हैं किसी भी अमाउंड के तो आपको 30,000 एक्सिस एज पॉइंट मिलते हैं इसके अलावा इस क्रेडिट काड को अभी आप अगर कैश को रोक के थ्रू अपलाई करते हैं तो वहां से आपको अलग से 2000 रिपे का Amazon का gift voucher मिलता है तो अगर आपके अपस कोई मैगनस क्रेडिक काड है रिजर्व क्रेडिक काड है जहां पर हायर एक्स्चेंज रेड मिलती है तो इन 30,000 पॉइंट को इवन डी वैलुएशन के बाद भी मैगनस और रिजर्व के अगर आप ट्रांसफर करते हैं एयर माईल या होटेल प्रोग्र इसके अगेस्ट में जो आपको जॉइनिंग फी पेए करनी जीस्टी मिला के वह 5,900 रुपिया है तो 5,900 रुपे की जॉइनिंग फी के अगेस्ट में 14,000 रुपीज का आपको इसमें बेनिफिट मिल जाता है इसके अलावा आपको इजी डैनर की प्राइंग मेंबर्शिप पूरे साल के लिए जो है वो भी फ्री मिलती है तो एक काफी अच्छा जॉइनिंग बेनिफिट इसमें है और इस क्रेडिट कार्ड को कैश करो की तो अपलाई करने का जो लिंक है वो भी मेंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो अगर आपको इसको अपलाई करना है इसके रेगूलर बेनिफिट की बात करें तो जैसा कि नाम से ही पता चलता है ये, को ब्रैनिट करड़े सैंसंग के साथ, सो सैंसंग की फिजिकल स्टोर से सैंसंग. दॉट कॉम पे या फ्लिप कार्ट पे कहीं से भी आप सैमसंग के प्रोड़क्स को प्रचेस करते हैं इस क्रेडिट कार्ड को यूज करके तो आपको 10% का रियल कैश्वग मिलता है अप्टू 5000 रुपीज पर मंथ और मैक्सिमम 20 रुपीज पर यर सैमसंग का प्रोड़क्स परचेस करने का प्लान है तो तब तो यह क्रेडिट कार्ड आपके पास होना ही चाहिए क्योंकि अच्छा कासा रियल कैश्वग यह आपको दे देता है इसक नहीं भी इंट्रनाशनल ट्रावल पर या इंट्रनाशनल ट्रांजेक्शन पर यूज करते है तो आपको हर 100 रुपीज के स्पेंट पर 15 एक्सेस एज रिवार्ट प्वेंट्स मिलते हैं बड़ एक बात याद रखिए दोस्तों इंट्रनाशनल स्पेंड पर इनका जो क्ष एक्स मार्कप चार्जे से वो 3.5% प्लस GST है तो आप के पास मैगनस या रिजर्ब क्रेडिट कार्ड और इंको एर मैल में ट्रांसफर करते हैं तभी ये बेनिफिट आपके लिए थोड़ा यूसफूल हो सकता है इसके अलावा इनके कुछ पार्टनर्स ब्रैंड से जिसमें 1MG, Urban Company, Mintra, Zometo इस तरह के ब्रैंड्स शामिल है उन पर भी आप यूस करते हैं तो 100 रुपीज के स्पेंड पर आपको 15 reward points मिलते हैं इसके अलावा इस credit card को आप पही भी यूस कीजिए आपको 100 रुपीज के स्पेंड पर 5 एक्सिस edge reward points मिलते हैं बाकी सार एक्सिस credit card की तरह यहां भी कुछ exclusions है जिन पर आपको कोई reward points नहीं मिलते हैं उनकी list जो है मैंने screen पर दे रखी है इस credit card के थुरू अगर आप easy diner app पर restaurants में payment करते हैं तो वहां पर भी आपको 25% का instant discount मिलता है up to 800 रुपीज once in a month अगर आपका minimum जो order value है वो 2500 रुपया यह उसे ज्यादा का है इस credit card के साथ में आपको साल में 8 domestic airport lounges का access करने को मिल जाता है और international airport lounge access के लिए आपको इसके साथ priority pass भी मिलता है जिसको use करके साल में आप 6 international lounge access जो हो कर सकते हैं तो दोस्तों यह है इतके regular benefits कार्ड की जो फीए वो 5000 रुपीज प्लस जीएश्टी में बना 5900 रुपया और इनकी जो renewal फीए वो भी उतनी है जोनिंग offer में अगर आप interest rate है मतलब 12,000 आपको तो airmise मिल सकता है अगर आपका मेगनस credit card है और उसके अलावा 2000 रुपीज का आपको जो है Amazon का gift card है वो मिल जाता है तो उस case में आप इस card को apply कर सकते हैं मेगनस credit card नहीं भी है, reserve credit card नहीं भी है तो आप 30,000 पॉइंट के आप normal value देखे तो हर पॉइंट की 20 पैसा value होती है तो उसके सबसे 6000 रुपय का value आपको वैसे भी मिल जाता है 5000 रुपय की जोनिंग fee के अगेंस्ट में इसके अलावा 2000 रुपय का Amazon का gift card है को आपको cash करो से मि बारे में वीडियो अच्छा लगाओ इंट्रेस्टिंग लगाओ तो इसको लाइक कीजिए चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू बाई